आज की वीडियो में हम फ्रीज में लगने वाला रिले ओल्पी को चेक करेंगे वो भी इस मल्टी मिटर से हम इस वीडियो में दिखाएंगे चेक करने के बहुत सिंपल और सही तरीके तो मैं यहाँ पर इस रिले ओलोड को रख देता हूँ सबसे पहले देखिए मल्टी मिटर को हमें सैट करनी होती है तो यहाँ पर जो काटा है उसको यह जो साउंड वाला ओप्सन दिख रहा है उसमें लाके सैट करनी है तो ये रेखे हमने इस काटे को sound वाले option पर set कर दिया है उसके बाद इसमें जो दो wire लगाते हैं वो दोनों wire हमने लगा दिया है सबसे पहले चेक करते हैं कि क्या ये ampere meter कहीं खराब तो नहीं है सबसे पहले इसको ही चेक कर लेते हैं तो sound आ रही है मतला meter बिल्कुल ठीक है अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो ये जो freeze में लगने वाला overload इसको चेक करने के सही तरीके बताते हैं यहाँ पर एक wire को रखते हैं और ये जो दूसरी वाली wire है उसको इस तरीके से touch करते हैं चालू है तो continuity बता रही है खराब होगा तो नहीं बताएगा ऐसे आप अपने freeze की जो overload होती है उसको चेक कर सकते हैं मैं इसको थोड़ी दूर रखता हूं ये बिल्कुल ठीक है यहाँ पर हम तीन तरीके के relay लिये हैं तीनों में अलग अलग चीज़े बताएंगे यहाँ पर देखिए तीन पीन वाला relay है इस तीन पीन वाले का ये जो relay है उसको चेक करने के तरीके देखते हैं ये फिरिज की compressor में कुछ इस तरीके से लगता है तो इसकी इस side पर हम इसको लगाते हैं एक wire देख पा रहे हैं अब इसको चेक करने का simple तरीक है यहाँ पर पी relay है वो भी बिल्कुल चालू है फिर यहाँ पर देखते हैं दूसरी वाला ये चालू है या नहीं कैसे पत्ता करोगी कि वो relay खराब कैसे होता है देख पार हम सेम उसी तरीके से एक point इधर लगाते हैं अब दूसरे point में side चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर multimeter म नहीं बता रहे हैं तो यह जो relay देख रहे हैं यह खराब हो चुका है ऐसे confirm कर सकते हैं अब बात करते हैं जिसमें simple एक ही pin होता है यह देखें उसको कैसे check करते हैं तो एक pin वाले के side पर ऐसे wire को लगानी ही लगानी है यहाँ पर दो छेद बने हुए हैं दोनों छेद में हम देखें बारी बारी चेक करेंगे पहले यहां चेक करते हैं continuity बता रहे हैं दूसरे वाले पर चेक करते हैं तो यहाँ पर भी continuity बता रहे हैं अगर मालो दूसरे वाले पर continuity नहीं बताएगी तो relay खराब हो सकता है और बताई तो relay चालू है इस तरीके से हम फिरीज की relay को simple और सरल तरीके से मल्टिमीटर से चिक कर सकते हैं दूस्तों हमारी वीडियो से जानकारे मिली हो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेर कीजेगा फिर से लाएंगे नए वीडियो नहीं जानकरी साथ